हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में बिल्कुल ठीक होंगे। आप सबकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो चलिए एक और इंटरेस्टिंग इफ्तार रेसिपी हम आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। सबसे पहले हमने ये वन कप चिकन ले लिया था। ये देखिए, हमने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट और नमक डालकर इसे अच्छे से बॉईल कर लिया था और फिर इसे ग्रेटर में डालकर इस तरह से ग्रेट कर लिया था। तो ये इस तरह से हो गया है। अभी हम इसके अंदर सारी वेजेस ऐड करेंगे। ये देखिए, हमने ऑनियन ले ली थी एक छोटे साइज़ की, वो ऐड कर देंगे। बारीक चॉप्ड कर लिया है हमने इसे भी। कैबेज ले ली है हमने, ये देखिए हाफ कप हमने कैबेज ले ली है कटी हुई। ये देखिए बारीक चॉप कर लेंगे इसे भी। गाजर का एक टुकड़ा हमने ले लिया था, उसे भी हमने बारीक चॉप कर लिया है, वो भी ऐड कर देंगे। ये देखिए हाफ हमने शिमला मिर्च ले ली थी, वो भी बारीक चॉप्ड हुई हुई है हमारी, वो भी इसमें ऐड कर देंगे। अभी हमने ये एक आलू ले लिया था, ये देखिए पोटैटो, हमने इसे बॉईल कर कर मैश कर लिया है, वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये हमें बाइंडिंग में बहुत हेल्प करेगा। अभी हम हाफ टी स्पून इसमें नमक ऐड कर देंगे। हाफ टी स्पून हम इसमें रेड चिली पाउडर ऐड कर देंगे स्पाइसी बनाने के लिए इसे थोड़ा सा। ये रेड चिली ऐड कर दी है हमने। गरम मसाला पाउडर ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून। अभी हम इसमें थोड़े से ये देखिए रेड चिली फ्लेक्स ऐड कर देंगे। मिक्स हर्ब्स ऐड कर देंगे इसमें। अभी हम इन चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमें इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप अपने हाथ से इसे अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखिए जिस तरह से मैं कर रही हूँ इसी तरह से आप भी इसे मिक्स कर लें। ये देखिए कितना बढ़िया से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अभी हम इसे शेप देना शुरू करेंगे। ये देखिए हम इसे थोड़ा सा हाथ में ले लेंगे। ये देखिए इस तरह से दबाते हुए हमें इसे शेप देना है। ये देखिए इस तरह से हमें इसे दबाते हुए शेप दे देंगे। आप इसे किसी भी शेप में बनाकर रेडी कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से दबा देंगे हम इसे, क्योंकि हमने जो इसके अंदर आलू और चिकन ऐड करा है, आलू से हमें बाइंडिंग बहुत अच्छी मिलेगी इसमें। ये देखिए इस तरह से मैंने इसे शेप दे दिया है। अभी हम इसमें एक वुडन स्टिक ऐड कर देंगे। आप इसे ice cream stick, wooden stick जो भी कहें वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इस तरह से दबाते हुए इसे ये देखिए शेप दे देंगे एक। आप इसे आइसक्रीम शेप भी बोल सकते हैं। ये देखिए हमने इसे आइसक्रीम की तरह ही एक शेप दे दिया है। बनाकर हमने सब रेडी कर लिया है। ये देखिए अभी हम इसे मैदे की स्लरी में डिप करेंगे। बहुत अच्छे से हमें मैदे को इसके ऊपर कोट करना है। ये देखिए इस तरह से हमें मैदे की स्लरी में डिप करना है और फिर ब्रेड क्रम्स में इसे ऐड करना है। ये देखिए कितने अच्छे से हमने इसे कोट कर दिया है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट, बिल्कुल बनकर रेडी है। ये देखिए इसी तरह हमने बाकी के स्टिक भी रेडी कर रखे हैं। गर्मा गर्म ऑयल में इसे फ्राई कर लेंगे। ये देखिए आप इसे इफ्तारी में ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी बनकर ये रेडी होते हैं chicken popsicles. आप ज़रूर ट्राई करिएगा, अपने बच्चों को एक सरप्राइज़ दीजिएगा बनाकर। ज़रूर इफ्तारी के टाइम पर आप ये लोग ट्राई करें अपने बच्चों को, बच्चे एकदम देखकर खुश हो जाएंगे। ये देखिए मैंने सारे पैन के अंदर ऐड कर दिए हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छा सा बढ़िया सा कलर आ जाएगा इनके ऊपर। अभी हम एक साइड से इसे फ्राई कर लें, फिर मैं आपको इसे दूसरी साइड से भी पलट कर दिखाती हूँ। कितना प्यारा इनके ऊपर एक कलर आना शुरू हो गया है। ये देखिए ये बहुत ही यम्मी लगते हैं खाने में और देखने में भी बहुत ही डिलीशियस लगते हैं। अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा ये इफ्तार recipe आप लोगों को कैसी लगी।
ये देखिए अलटते पलटते हमें इसमें एक गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तब तक हमें इन्हें फ्राई करना है। बहुत अच्छे से क्रिस्प हो जाए बाहर से, बिल्कुल खाने में एकदम Kurkure बनकर रेडी हों, इतना हमें इन्हें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है बहुत अच्छे से। ये देखिए अलटते पलटते हमें इन्हें फ्राई कर लेना है। ये बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होते हैं। आप लोग इस इफ्तार के टाइम पर ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए बच्चे ये ऐसी चीज़ें देखकर बहुत ही खुश हो जाते हैं। तो अभी हम इन्हें निकाल लेते हैं ऑयल से बाहर। देखिए कितने Kurkure और क्रिस्प बनकर रेडी हुए हैं। बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है इनके ऊपर। अभी हमने इन्हें सबको बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए और अभी हम इन्हें सर्व करेंगे। सर्व कर कर आपको दिखाते हैं। ये देखिए टोमेटो केचप और तंदूरी मयो के साथ हमने इसे सर्व करा है। आप लोग भी इस recipe को ज़रूर ट्राई करें। और यहाँ तक हमारी वीडियो देखने के लिए thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।